नमस्कार, मैं doctor Mosmee Meena, assistant professor, department of zoology. आज हम Growth के बारे में स्टडी करेंगे। यह टॉपिक Growth या वृद्धि B.SC PART-3 PAPER-3 और UNIT-5 का है। अब हम यहाँ देखेंगे Growth या वृद्धि के बारे में। तो डेवलपमेंट के अंतर्गत Growth या वृद्धि, इसके दौरान क्या होता है, जैसे इसके एग्जाम्पल के तौर पे हम देखते हैं कि जो फर्टिलाइज एग होता है वो मल्टी सेलुलर और कॉम्प्लेक्स एनिमल में ट्रांसफॉर्म हो जाता है, इसी को ही Growth कहते हैं। तो फिजिकल Growth ये इंक्रीज कर रही है साइज में, और डेवलपमेंट Growth में फंक्शन, कैपेबिलिटी और दोनों ही प्रोसेस में इसमें जेनेटिक, न्यूट्रिशनल और एनवायरनमेंट फैक्टर्स, इन सभी का योगदान रहता है। तो Growth की जनरली हम देखते हैं कि इसका साइज और नंबर है, इसके संबंध में Growth को लेते हैं। तो बायोलॉजिकल दृष्टिकोण से देखेंगे तो Growth में किसी ऑर्गन या स्ट्रक्चर के जो साइज में Growth करता है उसको Growth माना जाता है। तो Growth का जो एक तरह से एक लिविंग ऑर्गेनिज्म है उसका बायोमास में Growth से ही माना जाता है। तो इसकी जो Growth है इसकी पूरी तरह से इसको स्पष्ट करने के लिए सब सेलुलर, प्रोटोप्लाज्मिक लेवल और सेलुलर, इसके अलावा टिश्यू और ऑर्गन लेवल पर भी इसको आवश्यक माना गया है। तो यहाँ हम देखेंगे लेवल्स ऑफ Growth या वृद्धि के स्तर कौन-कौन से होते हैं। तो Growth के जो लेवल्स हैं उसको थ्री टाइप्स में बांटा गया है। फर्स्ट है सब सेलुलर लेवल या उपकोशिकीय जो स्तर होते हैं, और सेकंड है सेलुलर लेवल या कोशिकीय स्तर, और लास्ट थर्ड है ऑर्गन लेवल या अंग स्तर। तो इनमें क्या-क्या चेंज होते हैं Growth के अंतर्गत। तो फर्स्ट जो सब लेवल, सब सेलुलर लेवल है उसमें एंडोसाइटोसिस, और synthesis of molecule other than DNA और इसमें लास्ट सिंथेसिस ऑफ डीएनए। तो सबसे पहले हम एंडोसाइटोसिस के बारे में देखेंगे। इसकी जो सेल्स होती हैं वो आउटर मीडियम से वाटर, मिनरल्स, शुगर और इसके अलावा पेप्टाइड इसकी ओलिगोन्यूक्लियोटाइड्स इनको वहाँ से ग्रहण करती हैं, जिससे कि इनको वो ग्रहण करने के बाद इससे जो सेल है उसके वेट और इसका मॉलिक्यूलर जो ऑर्गेनाइजेशन होता है उसमें भी Growth होती है। ये सब एंडोसाइटोसिस के अंतर्गत होता है। और सेकंड जो है synthesis of molecule other than DNA. तो डीएनए के अलावा और कौन-कौन से दूसरे पदार्थ हैं उनका भी ये संश्लेषण करती है। तो सेल में डीएनए के अलावा भी और दूसरे मटेरियल्स होते हैं जैसे कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, फैट्स और सेलुलर Growth, इन सब का इनको सिंथेसिस के लिए भी ये इंड्यूस करती है। और लास्ट है सिंथेसिस ऑफ डीएनए। तो डीएनए का भी संश्लेषण होता है सब ले-, सेलुलर लेवल पर। तो इसमें क्या होता है कि सेल में अगर डीएनए का सिंथेसिस वो डुप्लीकेशन द्वारा होता है, तो डुप्लीकेशन या प्रतिलिपिकरण द्वारा कैसे होता है, तो इसमें प्रोटोप्लाज्मिक जो लेवल होता है उस पर Growth को देखें तो उसमें जो जेनेटिक मटेरियल्स होते हैं उनकी जो मात्रा होती है उसमें Growth होती है। और इसके जो मॉलिक्यूलर लेवल है उस पर भी जेनेटिक जो मटेरियल्स होते हैं उनकी भी Growth हो जाती है उसमें, और उनके जो नॉन जेनेटिक मटेरियल्स होते हैं उनमें Growth में अंतर भी स्पष्ट हो जाता है। अब सेकंड है सेलुलर लेवल या कोशिकीय स्तर पर क्या क्या होता है। तो सेलुलर लेवल पर मल्टीप्लिकेटिव Growth, और सेकंड है ऑक्सीसेटिक Growth. ऑक्सीटिक Growth में तो ये सेलुलर लेवल पर क्या होता है कि इसमें जो लिविंग और निविंग किसी जो सेल्स होती हैं उनमें स्ट्रक्चर और फंक्शनल यूनिट्स होती है। तो इन सेल्स के जो लेयर्स होती हैं उसमें Growth होती है। तो उसको ये दो भागों में बांटा गया है, मल्टीप्लेटिव या गुणात्मक Growth और सेकंड ऑक्सीटिक Growth. तो मल्टीप्लेटिव, मल्टीप्लिकेटिव में क्या होता है कि इसमें डेवलपमेंट की स्टार्टिंग में तो ये जो क्लीवेज के कारण इसमें बहुत जल्दी होता है, ये बहुत फास्ट होता है इसमें। तो इसमें सेल्स की जो नंबर है वो बढ़ती जाती है, लेकिन इनका जो शेप होता है या आकार होता है वो छोटा होता जाता है। इसलिए इनके क्लीवेज के लास्ट में एम्ब्रियो का जो आकार, शेप और वॉल्यूम होता है वो एक तरह से कांस्टेंट बना रहता है। तो इस तरह की जो Growth होती है उसको ही मल्टीक्लेटिव Growth कहते हैं। और इसकी जो सेकंड है ऑक्सीटिक Growth. तो ऑक्सीटिक Growth में क्या होता है, इसमें सभी ऑर्गन्स होते हैं उनकी जो सेल्स होती है उनकी संख्या वो भी कांस्टेंट रहती है। ये ज़्यादातर किन में देखा जाता है, जैसे निमेटोड, रोटिफर और ट्यूनिकेट्स, इनके गोनेड्स के अलावा जो दूसरी सेल्स होती हैं, ऑर्गन्स होते हैं, उनमें इस सेल्स की संख्या वो कांस्टेंट रहती है। और इसमें इनके हैचिंग स्फोटन के बाद में क्या होता है, सेल्स का आकार वो बढ़ता जाता है, तो इनकी जो संख्या होती है वो तो नहीं बढ़ती। तो, तो इस प्रकार की जो Growth होती है एम्ब्रियो में उसको ऑक्सीटिक Growth कहते हैं। तो और इस प्रकार की जो Growth होती है वो कुछ ही स्टेज तक रहती है और कुछ समय तक ही होती है, क्योंकि इससे इनके जो सेल्स होती हैं उनमें न्यूक्लियस और साइटोप्लाज्म है उसका रेशियो है वो भी कांस्टेंट ही बना रहता है। अब इसका थर्ड लेवल है ऑर्गन लेवल या अंग स्तर पर क्या होता है। तो इस प्रकार के जो लेवल्स होते हैं उसमें टिश्यू और जो ऑर्गन होते हैं उनमें इसको दो भागों में बांटा गया है, डिपॉजिटिव Growth या निक्षेपित Growth, और सेकंड है रिपेरेटिव Growth या निर्माणात्मक Growth वृद्धि। तो फर्स्ट जी डिपॉजिटिव या निक्षेपित Growth में क्या होता है कि इसकी जो Growth होती है इसमें कार्टिलेज और जो बोन्स होती है ये उनमें पाई जाती है इस तरह की डिपॉजिटिव Growth. तो इनमें कोलेजन, इलास्टिन और इनमें कैल्शियम आयन, ये सभी क्या होते हैं कि ये इसमें निक्षेपित होते रहते हैं। तो इनमें ना तो सेल्स में डिवीज़न होता है और ना ही ऑक्सीडेटिव Growth होती है। लेकिन इनके क्या होता है, टिश्यू होते हैं, टिश्यू लेवल पर इनमें एक तरह से निक्षेपित Growth होती है। और सेकंड जो है रिपेरेटिव या निर्माणात्मक Growth, तो इसमें क्या है कि कुछ ऑर्गन्स होते हैं जैसे स्किन होती है, उनकी सेल्स में लगातार डिवीजन होता रहता है, फिर भी इनकी जो स्किन की जो स्ट्रक्चर्स होती है उनका आकार एक तरह से कांस्टेंट बना रहता है, क्योंकि जितनी सेल्स होती है वो फॉर्म होती है उतनी ही उनकी डेथ भी हो जाती है। तो इनकी जो क्रेटिन से सहित जो सेल्स होती हैं वो बॉडी से लगातार उतरती रहती है। तो इस तरह की जो Growth होती है वो निर्माणात्मक Growth ही कहलाती है। तो ये लेवल्स ऑफ Growth की ये तीनों लेवल्स हैं, जैसे सब सेलुलर लेवल्स और सेलुलर लेवल्स, इसके अलावा ऑर्गन लेवल्स। इन पर जो Growth होती है उसमें भी अलग-अलग कॉन्सेप्ट्स देखने को मिलते हैं। तो इसके कॉन्सेप्ट के रिप्रेजेंट जो स्ट्रेस होता है Growth का कॉन्सेप्ट के बारे में, उसके बारे में हम देखते हैं। तो इसको कहता है कि जो बायोलॉजिकल दृष्टि से अगर देखें तो Growth को, इसमें जो जेनेटिक मटेरियल्स होते हैं वो क्या करते हैं कि ये रेप्लिकेशन से रिलेटेड होते हैं और जनरली ये इनमें ये एक तरह से अनयूजफुल लगता है। तो जनरली जो ह्यूमन बीइंग्स हैं उनके ब्रेन के जो आइडियाज़ हैं वो एनिमल के जो सुस्त भार हो या नाइट्रोजन के जो फैक्टर्स होते हैं उनकी मात्रा में भी इसमें Growth होती है। तो एक तरह से ये देखा गया है कि डीएनए का जो रेप्लिकेशन या प्रतिलेपन होता है उसको Growth के लिए सही माना गया है। तो इसमें Growth के अंतर्गत हम एक तरह से दो विकल्प मानते हैं। एक तो जनरली जो लिविंग ऑर्गन होते हैं उनके आकार और जो भार में भी जो एक तरह से इंक्रीज होता है उसको ही Growth कहते हैं। और दूसरा जो सेलुलर लेवल पर इसके जो फैक्टर्स होते हैं उनमें Growth होती है उसको भी Growth कहते हैं। तो सेलुलर लेवल के समय क्या होता है कि इसकी सेल्स की जो नंबर हैं वो बढ़ते जाते हैं और इनका जो शेप है वो भी क्या है, कम होता जाता है। इनका शेप कम होता है और संख्या बढ़ती जाती है। इसलिए सेल के जो आकार में Growth होती है वो एंडोसाइटोसिस और प्रोटोप्लाज्मिक रेप्लिकेशन फॉर्मेशन की जो क्रिया होती है उसको एक तरह से Growth के अंतर्गत नहीं माना प्रेजेंट स्टेज के अंतर्गत, क्योंकि इसमें क्या होता है कि डीएनए के जो मॉलिक्यूल होते हैं उनमें रेप्लिकेशन के लिए कई टाइप्स के जो फैक्टर्स होते हैं उनकी एक तरह से आवश्यकता होती है। तो इसलिए इनमें क्रोमोसोम्स होते हैं। तो क्रोमोसोम्स की सेल्स के बाहर ही इसमें रेप्लिकेशन नहीं हो सकता, इसलिए प्रेजेंट स्टेशन का अकॉर्डिंग इसको भी सही नहीं माना। सभी को धन्यवाद। इस प्रकार हमारा आज का टॉपिक Growth या वृद्धि कंप्लीट हो चुका है।